तो दोस्तों फाइनली पूरे बाजार को जिसका इंतजार था Bajaj Finance के क्वार्टर फुल के रिजल्ट, वो फाइनली हमें यहाँ पर आउट होते हुए देखने को मिले हैं। तो देखते हैं कि क्या हमें कोई डिविडेंड मिला है, मिला है तो कितना मिला है और कंपनी के जो मेन रिजल्ट है वो कैसे रहे हैं और इससे क्या स्टॉक के प्राइस में रिएक्शन बनेगा। तो सबसे पहले यहाँ पर अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको कितना बीस रुपये पर शेयर के डिविडेंड मिलने वाला है। सैंतीस हजार प्रतिशत फेस वैल्यू ऑफ दो रुपये, मतलब आपको बीस रुपये का यहाँ पर क्या होगा एक डिविडेंड मिलने वाला है पर शेयर। जो तुम आ चुके मेन फिगर्स के ऊपर कंपनी का सबसे पहले टोटल इनकम, टोटल इनकम जितने भी फिगर्स है वो रुपीस इनकर उसमें लास्ट ईयर का छह हज़ार दस करो, लास्ट में तो सात हज़ार पाँच सौ करो, इस बार आपको सात हज़ार छह सौ का देखने को मिला। मतलब कि अगर आप ग्रोथ देखो तो आउटस्टैंडिंग ग्रोथ है ऑलमोस्ट सोलह सौ करोड़ का जब एक कंपनी के टोटल इनकम है। और अगर रफली अगर हम यहाँ पर कॉटन कॉटन की बात करें तो भी सौ शून्य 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 की जब हमें कंपनी के टोटल इनकम में देखने को मिल रही है। नेक्स्ट टोटल एक्सपेंस एक्सपेंसेस की अगर हम यहाँ पर बात करें तो लास्ट ईयर जो कंपनी के एक्सपेंसेस थे वो थे रफली चार हज़ार चार सौ करोड़, लास्ट में चार हज़ार नौ सौ करोड़। इस बार आपको चार हज़ार पाँच सौ रुपये शून्य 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 देखने को मिल रहा है। एर हल्की फुल्की जमकर, लेकिन क्वार्टर क्वार्टर कंपनी ने काफ़ी हद तक अपना जो खर्चा है वो बचा है। इससे कंपनी के जो प्रॉफिट है उसमें क्लियर कट आपको एक ग्रोथ देखने को मिलेंगी। फाइनल दोस्तों जो चीज़ आती है प्रॉफिट आफ्टर टैक्स या फिर चलो हम यही जिले की टोटल कंपनी इनकम हो तो फिर मतलब प्रॉफिट लॉस सब कुछ आ जाएगा। यहाँ पर अगर आप देखो तो कंपनी का जो लास्ट ईयर का प्रॉफिट था या फिर टोटल इनकम थी, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स सब कुछ ग्यारह सौ छब्बीस करोड़, लास्ट क्वार्टर में था उन्नीस सौ तीस करोड़, इस बार आपको दो हज़ार तीन सौ चार करोड़ के आसपास का देखने को मिल रहा है। मतलब काफ़ी शार्प में ग्रोथ देखने को मिल रही है। ईपीएस भी अगर हम देख ले तो यहाँ पर लास्ट ईयर जो जीपीएस था वो उन्नीस का था, लास्ट में बत्तीस, इस बार सैंतीस, तो उन्नीस का डबल करो तो होता है अड़तीस। तो रफली कंपनी का जो प्रॉफिट है उसमें हमें मो हुसैन नब्बे प्रतिशत की जंप यहाँ पर देखने को मिल रही है। मतलब आउटस्टैंडिंग रिजल्ट यहाँ पर कंपनी ने दिखाया है। तो आप सोच सकते हो कि कल बाजार में किस तरह का रिएक्शन यहाँ पर रहने वाले डिविडेंड भी मिला है, तो सब कुछ हमारे फेवर में ही हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो उसे इस वीडियो को फिर हम यही करते। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करना, चैनल सब्सक्राइब जरूर लेना।